आज कांग्रेस, बसपा और समाजवादी पार्टी के 5 नेताओं ने भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है, जिसमें से बसपा के पूर्व मंत्री Brijmohan Singh Kushwaha भी शामिल हैं। बृजमोहन जी, वजह क्या रही बसपा छोड़ने की?
बसपा अपने उद्देश्यों से भटक गई है, अपने सिद्धांतों से अलग चल रही है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रवादी पार्टी है, राष्ट्रवादी सोच रखती है और जैसा उनका नाम है वैसा पाँच साल देखने को मिला कि आज की तारीख में भारत की जनता की जो असली पार्टी हो भारतीय जनता पार्टी है, ऐसा उनके कामों से सिद्ध होता प्रमाणित। इसलिए मैं भारतीय जनता पार्टी पर अपना विश्वास व्यक्त करता हुए और नेतृत्व पर विश्वास करता हुए माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व पर, माननीय प्रधानमंत्री जी के, माननीय योगी जी के नेतृत्व पर विश्वास करते हुए भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन किया है।
तो किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी को आप मजबूत करेंगे?
भारतीय जनता पार्टी जो जो पार्टी ने, भारतीय जनता पार्टी ने जो गांव में, गली में और पूरे प्रदेश में, पूरे देश में जो विकास का काम किया है, अंतिम लाइन में खड़े व्यक्ति के यहाँ जहाँ तक कोई विकास की कड़ी नहीं जुड़ती थी, जिस तरह भारतीय जनता पार्टी ने जोड़ा है, उनके बीच में जा करके उनकी जो योजनाएं चलाई गई हैं, आगे की योजनाओं के लिए विश्वास दिलाते हुए उनकी प्रगति के लिए उनका विश्वास लेकर के भारतीय जनता पार्टी को मजबूत कर।
आपके साथ 4 और लोगों ने भी भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। आपने भी भारतीय जनता पार्टी की आज सदस्यता ग्रहण की है, आप पूर्व विधायक भी हैं, कांग्रेस नेता हैं। वजह क्या रही कांग्रेस को छोड़ने की?
नहीं, कांग्रेस को छोड़ने की वजह नहीं, लेकिन मैं भी जो है माननीय प्रधानमंत्री और भाजपा की जनहित और देश हित की योजनाओं से प्रभावित होकर सदस्यता लिया है मैंने। और
2022 के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को किस तरह से मजबूती देंगे?
भारतीय जनता पार्टी पहले से मजबूत है, हम लोग आए हैं तो और मजबूती बढ़ेगी, जो जिम्मेदारी मिलेगी उसको निभाएंगे।
किस क्षेत्र से आए हैं आप?
मैं तिंदवारी 232 बांदा जिले की सीट से।
तो बांदा में किस तरीके से बीजेपी को मजबूत करेंगे आप?
बांदा की चारों सीटें जीतेंगी, चारों चारों सीटें वैसे जीत रही थी और अब और मजबूती मिलेगी।
अगर कुशवाहा जी बात की जाए तो आप किस सन में मंत्री रहे और किस तरीके से बसपा के कामकाज को आप आज नकार रहे हैं और आपका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी ही एक देश की सबसे अच्छी पार्टी है जिसके कामकाज से जनता आज खुश है।
देखिए, हम जब 2007 से 12 की गवर्नमेंट रही, बसपा गवर्नमेंट रही, उस दौरान हमको दर्जा राज्य मंत्री बनाया गया था। तो उस समय हम लोग स्वतंत्र होकर काम नहीं कर पा रहे थे।
और आज जो काम भारतीय जनता पार्टी का हो रहा है वो आम जनता के बीच में हो रहा है, उसका आप देखे होंगे, वो कार्यकाल भी देखा है, आज भी देख रहे हैं, उसका साफ साफ अंतर नजर आ रहा है जनता के बीच में।
किस जिले से आते हैं आप?
मैं बांदा जनपद से आता हूँ।
आप भी बांदा के ही हैं?
जी हाँ।
तो क्या बांदा से कांग्रेस, बसपा सभी अब बीजेपी का दामन थाम रहे हैं?
अब आम जनता जो है, आम जनता का जो मन बना है, जो विश्वास बढ़ा है, वो भारतीय जनता पार्टी के प्रति बढ़ा है।
तो आपने देखा हमारे साथ वो नेता मौजूद थे जो आज भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की है और इनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी को आज जनता पसंद कर रही है, इसीलिए उन्होंने बसपा का, कांग्रेस का दामन छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थामा है। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट वीरेंद्र कुमार सैनी के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।